हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल study chamber पर। दोस्तों ये mock test नंबर चार है। तो आइए आज का पहला सवाल देखते हैं। कह रहा है दी गई आकृति में कोण बी ए सी बराबर चालीस डिग्री है। ये कोण है बी ए सी, ये कोण दिया है चालीस डिग्री है। ए सी बी नब्बे डिग्री है, ए सी बी ये कोण नब्बे डिग्री है तथा बी ई डी सौ डिग्री, बी ई डी सौ डिग्री। तब बी डी ई का मान बताना है, बी डी ई का मान, ई कोण का मान बताना है क्या होगा। तो हम <clears throat> जानते हैं दोस्तों कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। <clears throat> देखिए हम लेते हैं त्रिभुज ए बी सी में कोण ए चालीस डिग्री है और कोण सी नब्बे डिग्री है। कोण ए चालीस डिग्री है, कोण सी नब्बे डिग्री है। तो ये कितना हुआ, नौ चार तेरह, एक सौ तीस डिग्री। और हम क्या जानते हैं कि तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो कोण बी क्या होगा, पचास डिग्री, तब जाके एक सौ अस्सी डिग्री हुआ। ठीक है, तो कोण बी क्या हो गया, पचास डिग्री हो गया। <clears throat> अब देखिए त्रिभुज बी डी ई में, बी डी ई में फिर से वही बात कि हम जानते हैं त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है। यहाँ दिया है कोण ई बराबर सौ डिग्री, कोण बी बराबर अभी आया है मेरा पचास डिग्री, ये दोनों का मान हो गया डेढ़ सौ डिग्री। और कोण जो है डी, कोण डी त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है, तो कोण डी का मान क्या आ गया, तीस डिग्री, तब जाके एक सौ अस्सी डिग्री हुआ ना। कोण डी, कोण डी ही पूछ रहा है, कोण डी बराबर इसको कोण लिख सकते हैं बी डी ई का मान क्या हो गया, तीस डिग्री। और क्वेश्चन में भी बी डी ई ही पूछ रहा है, तो इसका मान क्या हो गया, तीस डिग्री हो गया। लीजिए अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ये आज का दूसरा सवाल है। कह रहा है किसी समलंब चतुर्भुज ए बी सी डी की यह समांतर भुजाओं ए डी तथा बी सी के मध्य बिंदु क्रमशः ई तथा एफ है, तब ई तथा एफ का मान बताना है। देखिए ये हो गया आपका समलंब चतुर्भुज, ठीक है, A B C D, A और ए, ए डी और बी सी असमांतर भुजा है, इसका मध्य बिंदु को मिला दिए। मध्य बिंदु क्रमशः ई तथा एफ है, एक मध्य बिंदु ई और एक एफ है, ठीक है। तब ई तथा एफ का मान क्या होगा, इसको मिला दिए तो ई तथा एफ जो है ना, इस रेखा का मान क्या होगा ये पूछ रहा है। तो देखिए समलंब चतुर्भुज में असमांतर भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा समांतर भुजाओं के योग का आधा होता है। समलंब चतुर्भुज में असमांतर भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा समांतर भुजाओं के योग का आधा होता है। देखिए ए बी और डी सी, ए बी और डी सी क्या है, समांतर भुजा है, ठीक है। और असमांतर भुजा ए डी और बी सी का मध्य बिंदु, एक मध्य बिंदु एफ है और एक ई है, इसको मिलाने वाली रेखा समांतर भुजाओं के योग का क्या होती है, आधा होती है। तो समांतर भुजाओं का योग क्या होगा, एक समांतर भुजा ए बी और प्लस एक समांतर भुजा क्या है, डी सी, इसको जोड़ देंगे तो योग हो गया और इसी का आधा होता है कौन, ई तथा एफ। तो कह रहा है ई एफ का मान क्या होगा, ई एफ का मान क्या आ गया यहाँ से, देखिए A B plus D C बटा टू है, A B plus C D बटा टू, ऑप्शन नंबर वन। ये प्रमेय है दोस्तों, अभी हम जो बताए हैं कि किसी समलंब चतुर्भुज में असमांतर भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा समांतर भुजाओं के योग का आधा होता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं। देखिए दोस्तों, कह रहा है यदि x प्लस वन बटा एक्स बराबर अंडर रूट थ्री हो तो एक्स क्यूब प्लस वन बटा एक्स क्यूब का मान बताएं। हम आपको बताए हैं कि जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो इसको ध्यान में रखना है कि लाना हमको क्या है। देखिए यहाँ एक्स क्यूब लाना है और यहाँ क्या है, एक्स है, तो दोनों ओर हम क्या करेंगे, क्यूब कर देंगे, दोनों ओर क्यूब कर देंगे। तो आइए अब देखते हैं, इसको क्यूब करेंगे तो ए प्लस बी का होल क्यूब हो गया, तो ए प्लस बी का होल क्यूब क्या होता है, A cube plus B cube plus three A B into A plus B, और इसको करेंगे तो क्या होगा, इसको करेंगे तो थ्री रूट थ्री हो जाएगा। अब देखिए ये तो कट गया और इसका मान क्या दिया है, रूट थ्री, तो प्लस थ्री रूट थ्री इधर जाएगा तो क्या होगा, माइनस हो जाएगा, एक्स की वन बटे एक्स क्यूब बराबर ये थ्री रूट थ्री है, इधर प्लस में है थ्री रूट थ्री, इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा थ्री रूट थ्री, तो ये प्लस और ये माइनस कट गया, यहाँ से क्या आ गया मान zero. X cube plus one बटे एक्स क्यूब, देखिए एक्स क्यूब प्लस वन बटे एक्स क्यूब का मान क्या आ गया जीरो। लीजिए अगला क्वेश्चन। देखिए दोस्तों ये चौथा क्वेश्चन है, कह रहा है यदि ए माइनस एक्स बटे A plus two A minus x बटे टू ए बराबर थ्री ए माइनस एक्स बटे थ्री ए है तो एक्स का मान बताएं। तो क्या ऐसे सवालों को क्या विद्यार्थी एग्जाम में देख के डर जाते हैं। डरना नहीं है, दिमाग ठंडा करके अपना लॉजिक लगाना है और अपने लक्ष्य की ओर पहुंचना है और सभी विद्यार्थियों से एक नंबर एक्स्ट्रा लेके एग्जाम में आना है। तो आइए दोस्तों हम इसका टेक्निक बताते हैं कैसे बनेगा ये सवाल। देखिए इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं वन माइनस एक्स बटा ए। देखिए ए कैसे हुआ, नीचे एलसीएम हम लेंगे ए और एक में गुना कर देंगे तो क्या हो जाएगा ए माइनस एक्स, ऐसे हुआ ये, ठीक है। इसको हम लिख दिए वन माइनस एक्स बटे, तो इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं वन माइनस एक्स बटे टू ए। ठीक उसी प्रकार इसको भी लिख सकते हैं वन माइनस एक्स बटे थ्री ए, ठीक है। अब यहाँ से देखते हैं, देखिए एक और एक दो हो गया और इस एक को इधर ला के घटा देंगे, ठीक है। और आगे देखिए इधर क्या बचा माइनस एक्स बटे थ्री ए, और इधर माइनस है इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा एक्स बटे ए प्लस एक्स बटे टू ए। इसको सॉल्व करेंगे, एलसीएम ले लेंगे, सिक्स ए हो जाएगा, थ्री ए ए और टू ए का एलसीएम सिक्स ए हो जाएगा। थ्री ए से कटाएंगे दो बार में तो यहाँ माइनस टू एक्स हो जाएगा प्लस यहाँ सिक्स एक्स हो जाएगा। इससे कटाएंगे तो थ्री बार में भाग देंगे और यहाँ थ्री एक्स हो जाएगा। देखिए छः गो एक्स और तीन गो एक्स कितना हो गया नौ गो एक्स, नौ गो एक्स में से दो गो एक्स घटा देंगे तो क्या हो जाएगा सात गो एक्स और बटा में छः ए हो जाएगा, ठीक है। और इधर क्या हो जाएगा एक एक। अब देखिए इधर लाएंगे तो गुना कर देंगे, सिक्स ए बराबर क्या हो जाएगा सात एक्स। आपको बताना क्या है, एक्स का मान पूछ रहा है, तो यहाँ से एक्स बराबर क्या हो जाएगा सिक्स ए बटा में सेवन, और यही क्या हो गया आपका आंसर हो गया।
लीजिए अगला सवाल। देखिए दोस्तों, कह रहा है एक विद्यालय में 25 अध्यापक है जो गणित अथवा भौतिकी पढ़ाते हैं। टोटल कितने अध्यापक हैं? 25 है। जो मैथ अथवा फिजिक्स दोनों पढ़ाते हैं, गणित अथवा भौतिकी दोनों। आगे कह रहा है इनमें से 15 भौतिकी तथा 3 भौतिकी गणित दोनों पढ़ाते हैं। इसमें कह रहा है 15 भौतिकी और 3 भौतिकी प्लस मैथ दोनों पढ़ाते हैं। तो कितने अध्यापक गणित, ओनली मैथ पूछ रहा है कि ओनली मैथ कितने अध्यापक पढ़ाते हैं। देखिए वेन डायग्राम से ऐसे सवालों को बनाएंगे। ये बीच वाला पार्ट क्या हो गया, मैथ प्लस भौतिकी दोनों का। इसको हम क्या रखते हैं, मैथ रखते हैं और इसको भौतिकी रखते हैं, ठीक है। अब क्या कह रहा है, टोटल तो 25 है, ये पूरा इसको और इसको और इसको मिला के 25 है। 15 भौतिकी पढ़ाते हैं, चलो हम 15 लिख दिए, भौतिकी पढ़ाते हैं। 3 भौतिकी एवं गणित दोनों पढ़ाते हैं, 3 तो दोनों पढ़ाते हैं, तो 3 फिजिक्स यहाँ पढ़ाते हैं, लेकिन टोटल पढ़ाते कितना, 15। तो 15 में से 3 घटा देंगे तो ये क्या हो जाएगा, देखिए 15 में से 3 घटाएंगे तो 12 हो जाएगा। 12 केवल फिजिक्स पढ़ाते हैं, 15 भौतिकी पढ़ाते हैं ज़रूर, लेकिन 12 जो अध्यापक हैं केवल फिजिक्स पढ़ाते हैं और 3 अध्यापक हैं फिजिक्स भी पढ़ा लेते हैं मैथ भी, तो 3 ही और 12 ही जोड़ के 15 हो गया, भौतिकी पढ़ाते हैं। उसके बाद क्या कह रहा है कि आपको बताना है केवल मैथ कितने पढ़ाते हैं, तो 12 और ये 3 15, टोटल है कितने 25, तो 15 ही हो गए, तो बचे कितने 10, और यही क्या हो गया आंसर। केवल मैथ पढ़ाते हैं तो 10। लीजिए अगला क्वेश्चन। देखिए दोस्तों, कह रहा है कि राम किसी काम को 24 दिनों में कर सकता है, श्याम जो कि राम से 20% अधिक दक्ष है। देखिए श्याम और राम, श्याम क्या है 20% अधिक दक्ष है। 20% का मतलब 1/5 होता है, और अधिक कहेगा तो हम बताए थे इसका होल वैल्यू क्या होता है 6/5। ये अधिक है, दक्ष है, तो ये अधिक हो जाएगा, और ये, ये क्या हो गया आपका इफिशियंसी। तो इसका दिन क्या होगा, आप जानते हैं कि इफिशियंसी का उल्टा क्या होता है, दिन होता है, तो ये 5 हो जाएगा और ये 6 हो जाएगा।
दिया है राम किसी काम को चौबीस दिनों में कर सकता है और हम कह रहे हैं कि छः दिनों में कर सकता है। क्वेश्चन में क्या दिया है? चौबीस, तो छः का मतलब चौबीस यानी चार से गुना है, तो पाँच का मतलब क्या होगा, इधर भी चार से गुना कर रहे हैं तो बीस। तो श्याम इसी काम को कितने दिनों में कर लेगा? बीस दिन में। और यही क्या हो गया, आंसर हो गया आपका। लीजिए अगला सवाल। देखिए दोस्तों <coughs> इस सवाल को करा ए बी तथा सी संयुक्त रूप से एक व्यापार प्रारंभ करते हैं। तीनों लोग मिलके क्या करते हैं, एक व्यापार प्रारंभ करते हैं जिसमें प्रत्येक को उनके निवेशित पूंजी के अनुपात में लाभ प्राप्त होता है। जितना पैसा लगाएंगे उसके हिसाब से उनको लाभ मिलता है। ए की पूंजी दो सौ चालीस रुपया है तथा बी की पूंजी छः सौ चालीस रुपया है। प्रत्येक सौ रुपया में ए का हिस्सा पंद्रह है तो बी का हिस्सा क्या होगा। <clears throat> देखिए हम जानते हैं कि जितना पैसा लगाएंगे उसी के हिसाब से लाभ में उनको फायदा मिलेगा। ए और बी, ए कितना लगा रहा है, ए की पूंजी दो सौ चालीस रुपया है और बी की पूंजी छः सौ चालीस रुपया। इसको कटा देंगे तो इनका अनुपात क्या आएगा, देखिए जीरो से जीरो कट जाएगा और तिरिक चौबीस और आठ अठाई चौंसठ, तीन अनुपात आठ में इनका पूंजी आ गया। अब कह रहा है कि प्रत्येक सौ रुपया में ए का हिस्सा पंद्रह है, ठीक है, प्रत्येक सौ रुपया में ए का हिस्सा पंद्रह है और हम क्या जानते हैं जितना पूंजी लगाएंगे उसी हिसाब से आपको लाभ मिलेगा। ए का हिस्सा पंद्रह है तो तीन का मान क्या दिया है पंद्रह, तो आठ का मान क्या होगा, तो आठ पाँच चालीस, यहाँ से ये क्या है पाँच गुना है तो ये भी क्या करेंगे पाँच गुना कर देंगे तो सौ <coughs> प्रत्येक सौ रुपया में बी का हिस्सा क्या आ जाएगा चालीस, और यही पूछ रहा है तो आपका आंसर यही हो जाएगा। ठीक है, देखिए दोस्तों <clears throat> कह रहा है कि बीस संख्याओं का औसत बाईस है, बीस संख्याओं का औसत बाईस है, बीस संख्याओं का औसत बाईस है, गुना कर देंगे ये क्या हो गया टोटल हो गया। इसमें कह रहा है कि पहली ग्यारह संख्याओं का औसत और आखिरी दस संख्याओं का औसत तेईस और इक्कीस है। ग्यारह संख्याओं का औसत तेईस और आखिरी दस संख्याओं का औसत इक्कीस है। ठीक है, ग्यारह और दस टोटल कितना हो गया इक्कीस संख्या, और यहाँ क्या दिया है बीस संख्या। देखिए तेईस गुना दस करेंगे दो सौ तीस और तेईस जोड़ देंगे दो सौ तिरपन, और यहाँ आ जाएगा इक्कीस दहा में दो सौ दस, कितना हो गया चार सौ तिरसठ, और यहाँ चार सौ चालीस, बाईस दूना चौवालीस, चार सौ चालीस हो गया। लेकिन यहाँ कितना हो गया ग्यारह और दस इक्कीस संख्या, और यहाँ बीस संख्या। तो हमसे पूछ क्या रहा है कि ग्यारहवीं संख्या, तो इधर इक्कीस है और इधर बीस है, तो इधर एक संख्या ज़्यादा लिख दिए हैं तो उसी को हम क्या करेंगे बीस घटा देंगे, तो ठीक है। और इधर ये चार सौ चालीस आपका लिया के घटा देंगे तो क्या हो जाएगा तेईस हो जाएगा, ठीक है। ग्यारहवीं संख्या कितना हो गया तेईस हो गया। और यही पूछ रहा है कि ग्यारहवीं संख्या क्या होगी, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा तेईस हो जाएगा। देखिए दोस्तों दो पाइप है, एक पाइप ए और एक पाइप बी है। एक टंकी को क्रमशः चौबीस मिनट और तीस मिनट में भर सकते हैं। दोनों पाइप को एक साथ खोला जाता है और आठ मिनट तक दोनों काम करते हैं, उसके बाद ए को बंद कर दिया जाता है। देखिए एक टंकी ए है और एक टंकी बी है, ये चौबीस मिनट में भरता है और ये तीस मिनट में भरता है, लेकिन आठ मिनट तक तो दोनों काम एक साथ किए। तो <clears throat> ये क्या दिया है, ये टाइम दिया है, तो इसका इफिशियंसी क्या हो जाएगा। देखिए इफिशियंसी चौबीस मिनट में भर रहा है तो एक मिनट में एक बटा एक मिनट में एक बटा चौबीस काम करेगा, तो आठ मिनट में एक आठ बट्टा चौबीस, क्योंकि आठ मिनट तक सात काम किया, और ये हो जाएगा आठ बट्टा तीस, तो ये हो जाएगा एक बट्टा तीन और ये हो जाएगा चार बट्टा पंद्रह, तो ये क्या हो जाएगा तीन और पंद्रह का एलसीएम पंद्रह, तीन पाँच पंद्रह और यहाँ चार, नौ बट्टा पंद्रह हो गया, तीन तिरी का नौ और तीन पाँच पंद्रह। अब शेष काम कितना बच गया, तीन बट्टा पाँच काम हो गया तो दो बट्टा पाँच काम बच गया शेष। इसी शेष काम को करने के लिए टंकी ए को बंद कर दिया जाता है और टंकी बी खुला रहता है। तो इसी को भरने के में बी कितना टाइम लेगा ये पूछ रहा है। तो बी कितना टाइम लेगा, देखिए काम इतना करना है यानी इतना बाद टंकी खाली है और इसको भरना है, और बी की इफिशियंसी क्या है, तीस दिन में काम करेगा तो इफिशियंसी एक बट्टा तीस। तो देखिए एक बट्टा तीस इसका इफिशियंसी है, तो दो बट्टा पाँच गुना तीस, पाँच छः का तीस, बारह मिनट लग जाएगा बी को कब? <coughs> जब आठ मिनट के बाद टंकी ए को बंद कर दिया जाएगा तब। लीजिए अगला सवाल। देखिए दोस्तों 240 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी और 260 मीटर एक लंबे प्लेटफार्म को 30 सेकंड में पार कर जाती है। क्या कह रहा है कि ट्रेन की लंबाई है 240 मीटर, ये ट्रेन की लंबाई है, और प्लेटफार्म की लंबाई है आपका 260 मीटर। इतनी लंबी ट्रेन इतने लंबे प्लेटफार्म को 30 सेकंड में पार करती है। देखिए जब कोई ट्रेन प्लेटफार्म को या सुरंग को ये सब पार करती है या ब्रिज को पार करती है तो दोनों का डिस्टेंस क्या होता है, जुट जाता है। तो टोटल डिस्टेंस क्या हो गया, 500। टोटल डिस्टेंस क्या हो गया, 500 मीटर। और टोटल टाइम 30 सेकेंड लगा है, 30 सेकेंड में पार कर जाती है। तो इसका गति पूछ रहा है, तो गति अट्ठारह बट्टा पाँच से हम गुना कर देंगे तो क्या हो जाएगा, किलोमीटर प्रति घंटा में हो जाएगा। इससे ही कट गया और तीन छक्का अठारह और ये पाँच दहा पचास, क्या हो जाएगा, साठ किलोमीटर प्रति घंटा। देखिए दोस्तों इस सवाल को कह रहा है कि जब किसी संख्या में से 40 घटाया जाता है तो वह संख्या घटकर स्वयं का 60% हो जाती है। हम आपको पढ़ाए थे क्या चीज़, होल वैल्यू। 60% का मतलब बीस तीन साठ, बीस पाँच सौ। इसका फ्रैक्शन मान के आ गया तीन बट्टा पाँच। अब हम मान लेते हैं कि मूल संख्या पाँच था, मूल संख्या ठीक है, पाँच में से तीन घटा दिए साठ प्रतिशत तो क्या आ गया, दो यूनिट। और दो का मतलब है चालीस, तो पाँच यूनिट का मतलब क्या होगा, सौ। तो मूल संख्या क्या था, सौ। आज के लिए दोस्तों बस इतना ही, मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।